नमस्कार, मैं हूं पवन त्यागी। जाने माने News चैनल Aaj Tak ने एक प्रोग्राम के तहत केंद्रीय मंत्री smriti irani को एक कार्यक्रम में बुलाया। मुद्दा था Modi सरकार की उपलब्धियां, दो हज़ार चौबीस को चुनाव को देखते हुए सरकार की तैयारी। और इस कार्यक्रम में केंद्रीय मंत्री smriti irani का इंटरव्यू खुद sudhir chaudhary कर रहे थे, जो कि जाने माने पत्रकार है। जी News छोड़ करके Aaj Tak में गए और आजकल वहां ब्लैक एंड व्हाइट नाम का एक शो करते हैं। sudhir chaudhary सरकार की उपलब्धियों पर बात कर रहे थे, लेकिन अचानक बात करते करते उन्होंने एक व्यक्तिगत सवाल smriti irani से पूछ लिया। उन्होंने कहा कि आजकल टमाटर के भाव बहुत ज्यादा हो रहे हैं, टमाटर तीन सौ रुपए किलो पहुंच गया है, क्या इस महंगाई में टमाटर को लेकर आपके घर में भी चर्चा होती है? अब आप सोचिए, जहां बात चल रही है सरकार की उपलब्धियों की, smriti irani गिनवा रही हैं कि इस देश में तीन करोड़ लोगों को मुफ्त मकान दिया गया। smriti irani गिनवा रही हैं कि इस देश में दो सौ करोड़ फ्री की वैक्सीन दी गई। smriti irani केंद्रीय मंत्री हैं, वो गिनवा रही हैं कि हमारी सरकार पिछले तीन साल से अस्सी करोड़ लोगों को मुफ्त में भोजन दे रही है, और आप अचानक से ले आते हैं टमाटर। ये जो टमाटर लाया गया है ये अचानक से लाया नहीं गया, sudhir chaudhary को लिख कर दिया गया है, ये पक्का दावा कर रहा हूं, क्योंकि sudhir chaudhary जब जी News छोड़कर Aaj Tak में गए थे, बहुत सारे लोगों का यह सवाल था कि sudhir chaudhary जो जी News में है, क्या वो वैसे Aaj Tak में रह पाएंगे? निश्चित रूप से सबका कहना यही था कि भैया Aaj Tak में आप नहीं रह पाएंगे ऐसा, क्योंकि Aaj Tak एक विशेष विचारधारा को और खासतौर पे Congress को लेकर साथ में चल रहा है। वहां लल्लन टॉप का ग्रुप है, वहां जो है वहां पर बरखा दत्त है, वहां पर राजदीप सरदेसाई है। ऐसे लोगों के बीच में जी News का राष्ट्रवादी पत्रकार अगर वहां पहुंच भी जाएगा, क्या वो अपनी कुछ अपनी विचारधारा रख पाएगा? निश्चित रूप से ब्लैक एंड व्हाइट प्रोग्राम बेशक चल रहा है, लेकिन उसके अलावा sudhir chaudhary का क्या रोल है? आप उन्हें इंटरव्यू में बिठाएंगे इसीलिए जानबूझकर, ताकि लोगों को लगे भाई sudhir chaudhary का इंटरव्यू है, लेकिन उसके जरिए आप व्यक्तिगत प्रहार करेंगे। अब यह सवाल कितना गलत है कि आप केंद्रीय मंत्री से यह पूछ रहे हैं कि टमाटर तीन सौ रुपए किलो हुआ है तो आपके घर में क्या इसको लेकर चर्चा होती है? तो भैया smriti irani क्या टमाटर खरीदने जाती हैं? घर की सब्जी smriti irani लाती हैं क्या? घर का राशन केंद्रीय मंत्री लाते हैं क्या? यह सवाल smriti irani के अलावा आप किसी भी कैबिनेट के मंत्री से पूछ रहे होते, किसी भी प्रदेश के मुख्यमंत्री से पूछ रहे होते कि क्या आपके घर में इसकी चर्चा होती है? sudhir chaudhary को यह बेसिक जानकारी होनी चाहिए, बहुत पुराने पत्रकार हैं भाई। तो आप व्यक्तिगत सवाल कर रहे हैं, ये दिखा रहा है कि ये Aaj Tak का एजेंडा था कि आप केंद्रीय मंत्री आएगी तो उनको महंगाई के मुद्दे पर टमाटर का नैरेटिव बिल्ड करने की कोशिश करो। अब एक सवाल, पहली बात तो यह है, क्या टमाटर केंद्र सरकार का मुद्दा है?
क्या वो एम एस पी में है? सरकार टमाटर के लिए दोषी है? उत्तर है नहीं। वो कह रहे हैं टमाटर पहली बार तीन सौ के पार पहुंचा है। पहली बात तो तीन सौ रुपए कहीं पहुंचा नहीं, मेरे यहां भी मैंने देखा है डेढ़ सौ रुपए आसपास था, लास्ट हो गया तो दिल्ली में दो सौ रुपए हुआ होगा, लेकिन फिर भी मान लेते हैं कि चलिए पहली बार दो सौ रुपए किलो टमाटर पहुंच गया। लेकिन sudhir chaudhary smriti irani के पहले बताए गए कारणों पर कतई ध्यान नहीं दे रहे, ऐसा लग रहा है। आप इंटरव्यू कर रहे हैं, ये पहली बार है, सौ साल में पहली बार हुआ है कि देश में सबसे बड़ी महामारी कोरोना इस देश ने देखी है। कई ऐसी एजेंसियां थी, याद करिए कि जब यह कोरोना आया था तो लोग कह रहे थे कि भारत की जो जनसंख्या है और जिस तरह से यहां लोग रहते हैं कि छोटी छोटी गलियां हैं, एक ही घर में कई कई मेंबर हैं, लोगों का अनुमान था कि कम से कम एक करोड़ लोग कम से कम मरेंगे यहां। लेकिन रिजल्ट आपके सामने है। ये कैसे हो पाया? ये तब हो पाया कि सरकार ने सब लॉकडाउन लगाया और उस लॉकडाउन में भी लोगों के घर राशन पहुंचाया। अस्सी करोड़ लोगों को पहली बार हुआ है आजाद भारत में कि लोगों को मुफ्त में राशन दिया गया। दो सौ रुपए किलो पहली बार टमाटर हुआ, बिल्कुल ठीक है, लेकिन यह पहली बार हुआ है कि टमाटर दो सौ रुपए किलो पहुंचा, लेकिन यह पहली बार है कि सौ साल की सबसे बड़ी महामारी इस साल हमने देखी। सरकार ने अस्सी करोड़ लोगों को मुफ्त में घर बैठे राशन भी पहुंचाया। ये पहली बार है कि लोगों को तीन करोड़ लोगों को मुफ्त में मकान बना कर दिए। और तीन करोड़, जब मैं मकान की बात करता हूं तो तीन करोड़ को जरा गुना कर देना, गाजियाबाद जैसी जगह में जो फ्लैट दिए गए हैं उनकी मार्केट वैल्यू पच्चीस लाख रुपया है। कितना पैसा गवर्नमेंट ने खर्च किया है। ये पहली बार हुआ है कि इस तरह के मकान बना करके दिए गए, इनकी क्वालिटी आप देखिए। ये पहली बार हुआ है कि ग्यारह करोड़ किसानों को छह हजार रुपए प्रति वर्ष उनके खाते में डाले गए। ये पहली बार हुआ कि दो सौ करोड़ लोगों को मुफ्त में वैक्सीन दी गई है। एक वैक्सीन की कीमत अगर आप फाइजर या कहीं चीन से मंगाते ना, वो एक हजार रुपए की होती। एक आदमी को तीन तीन डोज लगी है, और अगर उस व्यक्ति को तीन डोज लगी है, मुझे भी लगी है, तो ये तीन हजार रुपया हो गया। मुझे सरकार ने तीन हजार रुपए की राहत तो एक वैक्सीन मर दे दी। अगर दो सौ रुपए टमाटर हो गया है, उसमें केंद्र का पहली बात तो कोई दोष भी नहीं है, लेकिन मुद्दा यह भी है वो टमाटर मेरे लिए कितना जरूरी है, मेरी जान जरूरी है, मेरे लिए वो वैक्सीन जरूरी थी या टमाटर। बात टमाटर पे बाद पे आऊंगा।
लेकिन जो लोग ये कह रहे हैं कि पहली बार टमाटर दो सौ रुपए हुआ है, वो ये जान लें कि पहली बार है कि अस्सी करोड़ लोगों को मुफ्त का राशन तीन साल से दिया जा रहा है, ग्यारह करोड़ शौचालय बनाए गए हैं, ये भी पहली बार हुआ है। और पहली बार हो रहा है कि महिलाओं को इस देश के अंदर छह हजार रुपया मातृत्व के नाम पर दिए गए और पहली बार हो रहा है कि पचास करोड़ से अधिक लोगों को आयुष्मान योजना के तहत मुफ्त में इलाज की सुविधा सरकार दे रही है। ये जो पैसे हैं ये कहां से आएंगे? ये आपके और मेरे ही टैक्स के पैसे हैं। तो सरकार से आप टमाटर पर सवाल पूछ रहे हैं, एक बेसिक जानकारी एक पत्रकार होने के कारण होनी चाहिए कि क्या टमाटर पहली बार जुलाई के महीने में महंगा हुआ है? पिछले साल जुलाई में महंगा नहीं था। दूसरी बात, सरकार से कब सवाल पूछा जाना चाहिए? जो सरकार के कंट्रोल की चीजें हैं, जैसे कि गेहूं, चावल, दाल, ये कुछ चीजें हैं जिसको सरकार एम एस पी पर देती है और वो स्टोर करती है। तो चावल की महंगाई का मुद्दा उठा, जैसे ही रूस यूक्रेन युद्ध का असर पूरी दुनिया पर पड़ रहा है, तो चावल के बारे में ये हुआ कि बासमती चावल अमेरिका में महंगा होना शुरू हो गया, वहां कमी हो गई। भारत सरकार ने तत्काल उस पर एक्शन लिया और चावल के एक्सपोर्ट पर रोक लगा दी। कई देशों को चावल एक्सपोर्ट नहीं किया जा रहा है। भारत ने, सरकार ने तत्काल एक्शन लिया और कई बार ऐसा होता है। तो चावल यदि महंगा हो, वो आम आदमी की जरूरत है, उसको राशन से भी सरकार देती है, उस पर अगर कार्रवाई ना करती। मैं एक बात पूछता हूं, ये जो लोग टमाटर टमाटर का मुद्दा बना रहे हैं, आप सोचिए कितनी बड़ी एक इस तरह का नैरेटिव बिल्ड करने के लिए सारा लिबरल गैंग, ये सारा वामपंथी मीडिया, ये सब लोग इस तरह से चीजों को ये डाइवर्ट करते हैं मुद्दों को। एक प्याज पर BJP की सरकार इसी तरह मीडिया ने गिरा दी थी, हाईलाइट करके, ऐसा लगता था जैसे ऑक्सीजन देने का काम केवल प्याज ही करती है। मेरा एक सवाल है sudhir chaudhary जी, आप बताएं, आपको टमाटर की चिंता हुई, सब्जी तो बहुत सारी है, आप टमाटर की चिंता कर रहे हैं। क्या एक गरीब आदमी जो गरीबी की रेखा के नीचे रहता है, जिसको Modi सरकार ने उन अस्सी करोड़ लोगों को अभी तीन साल से मुफ्त का राशन दिया है, मेरा एक सवाल है sudhir chaudhary जी, आप अपने रिपोर्टर को कहिए कभी किसी झुग्गी झोपड़ी में जाएं और पूछें कि उनकी सब्जी में वो कितना टमाटर डालते हैं। तब जब टमाटर दस रुपए किलो हो तब भी नहीं डालते। भाई बहुत तुम हो कहां इस देश में, किसी को बस चावल मिल जाए, नमकीन चावल खिचड़ी बनाकर, थोड़े आलू डालकर, थोड़ी सब्जी डालकर लोग खा लेते हैं। ऐसे बहुत सारे लोग हैं।
Modi सरकार ने ग्यारह करोड़ लोगों को गरीबी की रेखा से बाहर निकाला। कैसे निकले? क्योंकि उनको लगातार पिछले तीन साल से सरकार मदद कर रही है। तो ये पहली बार हुआ है। लेकिन आप टमाटर पर बात करते हैं तो मेरा एक सवाल है कि अगर सरकार टमाटर के लिए जिम्मेदार हो सकती थी कब कि टमाटर की कालाबाजारी हो रही होती देश में जगह जगह, जहां भाजपा की सरकार है वहां, उसके अलावा Congress की सरकार भी है। आपने Congress की सरकार में किसी से सवाल पूछा सुधीर जी? किसी कांग्रेसी से आपने सवाल पूछा? आपके कंक्लेव में भी आएंगे लोग। तो सब्जी तो राज्य का मैटर है, राज्य के किसान पैदा करते हैं और वो मंडियों में बेचते हैं। तो पहला सवाल यह है कि आप केंद्रीय मंत्री से टमाटर के बारे में सवाल पूछ रहे हैं जो उनका मुद्दा ही नहीं है, राज्य का मुद्दा है। और राज्यों में भी जहां भारतीय जनता पार्टी की सरकारें हैं या नहीं है, क्या टमाटर की कालाबाजारी हो रही थी? एक, तब आप केंद्र को कह सकते हैं कि साहब देखिए कालाबाजारी हो रही है, कहीं लोगों ने स्टोर किया हुआ है टमाटर को, कि भाई लोगों ने उसको जो है स्टोर कर दिया है, अब वहां से थोड़ा थोड़ा निकाल कर बेच रहे हैं। तो भाई टमाटर को जो है ये इस तरह की बातें करके आप मुद्दा बनाना चाहते थे, इस पर smriti irani ने उनकी पोल खोल के रख दी और sudhir chaudhary को फटकार लगाते हुए उल्टा उनसे सवाल पूछ लिया कि आप जो मुद्दे को डाइवर्ट कर रहे हो, यदि मैं इस मुद्दे को डाइवर्ट करूं तो आपको कैसा लगेगा। सवाल कर दिया और उस सवाल से sudhir chaudhary की बोलती बंद हो गई। और ये आपको बता दूं बहुत जरूरी है कि जो पत्रकार अपने आप को बहुत स्मार्ट बनते हैं और वो ये सोचते हैं कि वो Modi जी के ऊपर प्रहार करेंगे, Modi के किसी मंत्री पर प्रहार करेंगे और सरकार को घेरने के लिए इस तरह के फर्जी चीजों को सामने लाएंगे। देश में जो विकास हो रहा है, अरबों खरबों रुपए के एक्सप्रेसवेज बन रहे हैं, एयरपोर्ट बन रहे हैं, इंडस्ट्री लग रही है, कितने लोगों को यहां रोजगार दिया गया है, वो सबका सब smriti irani जब बता रही है या केंद्रीय मंत्री कोई बता रहा होता है तो आप कोई ऐसा मुद्दा लाकर मुद्दे को डाइवर्ट करने की कोशिश करोगे जैसे लगेगा कि Modi सरकार तो कुछ कर ही नहीं रही है, महंगाई बढ़ती जा रही है। तो महंगाई का सवाल केवल केंद्र की इस Modi सरकार से क्यों? रूस और यूक्रेन के युद्ध के बीच ये तो एक दुनिया में मुद्दा बना हुआ है। अमेरिका में बासमती चावल के लिए पिछले दिनों दृश्य आए थे कि स्टोर से लूट मच रही थी, लेकिन आप Congress से सवाल नहीं पूछेंगे क्योंकि Congress से आपको लगाव है। सब्जी Congress के शासित राज्यों में भी महंगी हुई, वहां आप सवाल नहीं पूछेंगे। रेप राजस्थान में भी होते हैं, पश्चिम बंगाल में भी होते हैं, दंगे वहां भी होते हैं, वहां आप सवाल नहीं पूछोगे। जहां भाजपा शासित राज्य है वहां आप सवाल करोगे। तो फिर पत्रकारों को इस झाड़ खाने के लिए भी तैयार रहना चाहिए, जैसा smriti irani ने इस sudhir chaudhary के साथ किया। हालांकि दुखद है, पत्रकार बहुत सीनियर हैं, सम्मानित हैं, लेकिन Aaj Tak के इस लिखी हुई स्क्रिप्ट के जरिए जिस तरह से उन्होंने सवाल किया, उस पर जो उनका अपमान हुआ वो भी दुखद है। आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वंदे मातरम।